हे गाइस, student notes में आपका स्वागत है। ये एडवर्टाइजिंग सीरीज़ की अनदर वीडियो है और अगर आपको पूरी सीरीज़ का लिंक चाहिए तो वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे IMC integrated marketing communication का मीनिंग। इस वीडियो में हम मीनिंग के बारे में जानेंगे। आने वाली नेक्स्ट वीडियोस में हम देखेंगे importance, components, benefits and advantages. तो ये सारे टॉपिक्स हम one by one next videos में कवर करने वाले हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, एडवर्टाइजिंग मैनेजमेंट की इस वीडियो सीरीज़ के जितने भी हमने नोट्स बनाए हैं उसकी हमने एक पीडीएफ बुक भी बनाई है। तो अगर आपको ये सारी सीरीज़ अच्छी लगती है और अगर आप इसकी बुक खरीदना चाहते हैं, उसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां आप ये देख सकते हैं कि कैसे आप हमारे इस बुक को ख़रीद सकते हैं। इस बुक को काफ़ी इजी और सिंपल लैंग्वेज में बनाया गया है विद example, ताकि आप अपने सारे कंसेप्ट को अच्छे से क्लियर कर सकें। तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस वीडियो की ओर। तो स्टार्ट करते हैं Integrated Marketing Communication के मीनिंग से। Integrated Marketing Communication ये इंश्योर करता है कि जितने भी प्रमोशनल टूल हैं उन्हें एक दूसरे के साथ अच्छी तरह से लिंक किया जाए, ताकि वो सब एक साथ हारमोनी में काम करें और आपकी एडवर्टाइजिंग को और ज़्यादा इफेक्टिव बनाएं। कम्युनिकेशन के प्रमोशनल टूल हैं जैसे mobile marketing, newspaper, magazine, radio, television, billboard, poster, internet etcetera. तो जितने भी प्रमोशनल टूल्स हैं हमारे, उन सबको एक साथ यूज़ करना है हमें, ताकि हम अपनी एडवर्टाइजिंग को और ज़्यादा बेहतर तरीके से कम्युनिकेट कर सकें। और अच्छे से समझते हैं इसे। IMC मैक्सिमाइज़ करता है कंज्यूमर के माइंड में आपकी एडवर्टाइजिंग का इम्पैक्ट, जिसका रिजल्ट ये होता है कि आपका प्रॉफिट मैक्सिमाइज होता है minimum cost से। कंपनी एक एडवर्टाइजिंग message क्रिएट करती है और उसी को सभी marketing channel पे प्रमोट करती है। या हम ये भी कह सकते हैं कि कंपनी एक message बनाएगी और उसी message को सारे media पे कवर करेगी। मीनिंग दोनों का सेम है, बस लिखने का थोड़ा अंदाज चेंज किया है यहाँ पे। इसका एक example देखते हैं। डोमिनोज ने एक नया तरीका अपनाया। इसमें कस्टमर उस डिवाइस या फिर प्लेटफॉर्म से डोमिनोज के प्रोडक्ट ऑर्डर कर सकते हैं जो वो ऑलरेडी अपने डेली रूटीन में यूज़ करते हैं, बजाय कि कस्टमर उनके आउटलेट में विजिट करें। इससे कस्टमर को ये हेल्प होगी कि उसका टाइम और एनर्जी दोनों सेव होंगे। इस नए तरीके का नाम दिया गया डोमिनोज एनीवेयर। Example की स्टार्टिंग में हमने बात की कि जिस डिवाइस या प्लेटफॉर्म को वो डेली यूज़ में लेते हैं वहीं से वो अपने प्रोडक्ट का ऑर्डर कर सकते हैं। तो प्लेटफॉर्म हो सकते हैं जैसे ट्विटर यूज़ करते हैं तो ट्विटर पर कोई ट्वीट कर दी तो आपका डोमिनोज़ का ऑर्डर आ जाएगा। अगर कीबोर्ड से कोई टेक्स्ट करते हैं आप अपने स्मार्ट टीवी से ऑर्डर कर सकते हैं या फिर अपनी स्मार्ट वॉचेस से। तो आप जिस भी प्लेटफॉर्म या डिवाइस को यूज़ करते हैं वहाँ से आप डोमिनोज़ के प्रोडक्ट का ऑर्डर दे सकते हैं। जैसे कि डोमिनोज़ के कुछ कस्टमर्स हैं जो कि स्मार्ट वॉचेस पहनते हैं, तो उन्हें अब डोमिनोज़ का ऐप खोलने की ज़रूरत नहीं है, वो अपनी स्मार्ट वॉच से ही ऑर्डर कर सकते हैं। जिन कस्टमर्स के पास स्मार्ट टीवी हैं वो वहीं से ऑर्डर कर सकते हैं। अगर किसी कस्टमर ने ट्विटर ओपन करके रखा है और अगर उसका मन करता है डोमिनोज़ का कोई प्रोडक्ट ऑर्डर करने का, तो वो वहीं पे ट्वीट करके उस प्रोडक्ट को ऑर्डर कर सकता है। उसे स्पेशली डोमिनोज़ के आउटलेट या फिर उसका ऐप ओपन करने की ज़रूरत नहीं है डोमिनोज़ का कोई भी प्रोडक्ट ऑर्डर करने के लिए। इस example को और अच्छे से समझने के लिए आप डोमिनोज़ एनीवेयर की वीडियो भी देख सकते हैं। तो यूट्यूब के सर्च बॉक्स में आप लिख दीजिए डोमिनोज़ एनीवेयर एंड आप वीडियो देख सकते हैं ताकि आपको और अच्छे से समझ आए।
तो वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपकी कोई क्वेरी है इस वीडियो या फिर किसी भी टॉपिक के लिए तो आप उसके लिए मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं वहीं पे आपको रिप्लाई करके या फिर अलग से वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.